भाई क्या ट्रिक हाथ लगी है, ये देखो सौ दिया हजार मिल गया, ये देखो ये देखो ये देखो बीस दिया दो हजार। अब देखो अब देखो अब देखो बहुत क्रेजी होने वाला है, ये देखो हंड्रेड, एक second, hundred, what just happened guys. अभी जो आपने देखा इसे हम कहते हैं over leverage and poor risk management. दस डाल के हजार आना, that is hundred x leverage. बीस डाल के दो हजार आना, अगेन हंड्रेड एक्स लेवरेज। सो अगर आपने अभी तक नहीं सुना है तो क्रिप्टो ऑप्शंस में और क्रिप्टो फ्यूचर्स में आपको हंड्रेड एक्स लेवरेज मिलती है, यानी कि अगर आपने हजार रुपए दिए तो आपके पास एक लाख रुपए की ट्रेडिंग कैपिटल आ जाती है, जिससे आप बिटकॉइन के फ्यूचर्स में या ऑप्शंस में ट्रेडिंग कर सकते हो। देखो छोटे मोटे अमाउंट से लेवरेज लेके कभी कभी प्रॉफिट बन भी जाते हैं, लेकिन अगर आपने ज़्यादा लेवरेज ले लिया, उसके लिए आप रेडी नहीं हो, तब बड़े बड़े लॉसेस आपको फेस करने लग सकते हैं। सो व्हाट्स अप गाइस, मैं हूं सिद्धांत, आप देख रहे हैं Trading with Sidhant. आज मैं आपको सब कुछ समझाने वाला हूं कि क्रिप्टो में अगर आपको फ्यूचर्स ऑप्शंस ट्रेड करना है तो क्यों करना है, कैसे करना है, कब करना है और हाँ क्यों नहीं भी करना है, साथ ही साथ कहाँ करना है ये भी बताएंगे। So let's get into the chart, let's get into the PC, let's understand these things. देखिए आज की डेट में crypto trading is not that uncommon. सबको पता है कि भाई इसमें ट्रेडिंग होती है, लेकिन अगर आपको नहीं पता है तो चलिए थोड़ा सा हम बेसिक्स कवर कर लेते हैं और हम इसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं। जिसको पता है आप आगे वाला पार्ट स्किप कर सकते हो। तो क्रिप्टो में तीन चीजें होती है। एक होता है स्पॉट। स्पॉट यानी कि अगर आपको इन्वेस्ट करना है इसमें तब आप खरीद लेते हो बिटकॉइन को ही। बिटकॉइन को आपने खरीद लिया आज, आज की प्राइस इसको आपको ट्वेंटी सेवन थाउजेंड के आसपास मिल रही है, आपने लॉन्ग टर्म होल्ड करके इसको सेल कर दिया। लेकिन अब आते हैं लेवरेज प्रोडक्ट्स। लेवरेज यानी क्या, आपने एक छोटा सा अमाउंट डाला, उसके लिए आपको एक्सचेंज ने बोल दिया कि ठीक है यार आप इतना डाल रहे हो, मुझे तुम पे भरोसा है, तुम इसको बड़ा कर सकते हो, तो ये लो मेरी तरफ से और सौ गुना पैसा इसका रखो, अब उस पर ट्रेड करो। ठीक है, इसको हम कहते हैं leverage. In other words it is a short term loan. हाँ, लोन का इंटरेस्ट वगैरह नहीं लगता, बट सिर्फ और सिर्फ ट्रेडिंग के लिए आपको एक लोन कैपिटल मिल जाता है। तो उसी तरह के क्या होते हैं futures. One of the thing you can trade in is called futures, F U T. Futures क्या होते हैं क्रिप्टो के? लेट्स से हम यहाँ पे ट्वेंटी सेवन थाउजेंड का इसका प्राइस देख रहे हैं, ठीक है। अब आपको फ्यूचर्स में सर्टेन कॉन्ट्रैक्ट साइज मिल जाता है। कॉन्ट्रैक्ट साइज यानी कि आपको मिनिमम 0.001 क्वांटिटी या 0.01 क्वांटिटी इतना बिटकॉइन लेना पड़ता है और उसके हिसाब से आपको ट्रेडिंग होगी। फॉर एग्जांपल अभी आपने वन बिटकॉइन ले लिया, अगर वन बीटीसी हमने लिया है, सो एक बीटीसी में जितना भी मूव होगा, लेट्स से हमने twenty seven zero two zero पे बाई कर लिया और हमने सेल किया है इसको टू सेवन जीरो फाइव जीरो पे, ठीक है, कितना ये बिटकॉइन बाई यूएस डॉलर, ठीक है, हमें कितना थर्टी, जो थर्टी का डिफरेंस रहेगा ये मिल जाएगा इन फ्यूचर ट्रेडिंग। अभी चलो यहाँ पे तो यूएस डॉलर दिख रहा है, दिस इज स्पॉट, ठीक है। ये सब थोड़े थोड़े टर्म्स कंफ्यूजिंग हो गए, डोंट वरी अबाउट इट। जो फ्यूचर ट्रेडिंग होती है वो सिर्फ और सिर्फ टेथर के साथ होती है, आप बिटकॉइन वर्सेस यूएस डॉलर नहीं ट्रेड कर सकते हो, ठीक है।
If I am moving fast थोड़ा सा आप रिवाइंड करके देख लीजिए बिकॉज वीडियो में काफ़ी कुछ मुझे कवर करना है तो ये पार्ट में मैं ज़्यादा अभी टाइम स्पेंड नहीं करने वाला हूँ। राइट सो दूसरी चीज़ होती है ऑप्शंस। लेट्स से आपको थोड़ा सा रिस्की लग रहा है, देखो यार अगर मैंने यहाँ वन बी टी सी ले लिया तो अगर ज़्यादा गया तो मुश्किल हो सकता है, you know S L वगैरह थोड़ा सा मुझे हो सकता है प्रॉब्लमेटिक लगे। इसके जगह आप ये कर सकते हो कि देखो यार ज़्यादा मूवमेंट इसमें है नहीं, ठीक है। बिटकॉइन मुझे लग रहा है कि आज पूरे दिन इसी रेंज में फंसा रहेगा। अब इसी रेंज में फंसा रहेगा तो आप फ्यूचर तो ट्रेड नहीं करोगे। फ्यूचर आप कब ट्रेड करते हो? जब आपको लगे कि हाँ भाई एक मूव आ सकता है, मैं सस्ता खरीद के महंगा बेच सकता हूँ, that is when you trade in futures. लेकिन ऑप्शंस में आपको एक बेनिफिट हो जाता है, वो है ऑप्शन सेलिंग। तो जो इंडियन मार्केट में ऑप्शन सेलिंग करता है आपको पता है एक एक लॉट में अगर आपको सेलिंग करनी है तो करीबन डेढ़ लाख, वन पॉइंट फाइव लाख का आपको कैपिटल लग जाता है। वो यहाँ पे हंड्रेड एक्स लेवरेज के साथ आप कर सकते हो। That is the benefit. Let's say मुझे है कि भाई आज बिटकॉइन जो है ना किसी भी हालत में 26,950 के नीचे नहीं जाएगा। तो जिसको इसको पता है हम कॉल बाई करते हैं जब हमें लगता है कि मार्केट ऊपर जाएगा, कॉल सेल करते हैं जब हमें लगता है मार्केट नीचे आएगा, ठीक है। और दोनों ही केसेस में हम सेल करते हैं, ठीक है। सेल करते हैं हम दो केसेस में, या तो हमें लगता है कि मार्केट हमारे ऑपोजिट जाने वाला है या फिर साइडवेज हो सकता है, ठीक है। उसमें हमें थीटा डीके का बेनिफिट मिल जाता है। I will explain it to you in slightly more detail. यहाँ पे पी बाई भी कर सकते हैं और पुट सेल भी हम कर सकते हैं। अब आप मुझे बताओ पुट बाई हम कब करेंगे? जब मार्केट नीचे जा सकता है। पुट सेल हम कब करेंगे? जब हमें लगता है मार्केट ऊपर जा सकता है, राइट। अब यहाँ पे पुट के साथ साथ आपको एक और चीज दिखती है, वो है एक नंबर। आपको सिर्फ ऐसा नहीं दिखेगा बिटकॉइन पुट पीई यानी पुट यूरोपियन, यूरोपियन स्टाइल होता है, उसके बारे में टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। यूरोपियन पुट, ठीक है। पुट के साथ साथ आपको दिखेगा twenty seven thousand, twenty seven one hundred, twenty six nine hundred, इस तरह से आपको पुट में भी दिखेगा, कॉल में भी दिखेगा। ये that's it, that is it, ठीक है। बीटीसी पीई ऐसे करके आपको दिखेगा। नाउ हमने अभी क्या देखा, सिंपल सपोर्ट रेजिस्टेंस, ये एक सपोर्ट लेवल है, कौन सा लेवल? 26,950। तो हमें इतना लग रहा है कि देखो यार ये मार्केट या तो साइडवेज रहेगा इस तरह, या तो 26,950 के ऊपर चलता रहेगा। तो हम क्या करेंगे, अगर मार्केट ऊपर रहने वाला है तो हम दो चीज कर सकते हैं, या तो कॉल बाई या तो पुट सेल। अब आप मुझे बताओ इसके ऊपर रहने वाला है 26,950, तो इसमें से 26,950 के नीचे कौन सा है? ओनली 26,900। तो हमें जितना सेफ रहना है उसके हिसाब से 26,900 को हम सेल कर देंगे पुट में, हाँ 26,800 को हम सेल कर देंगे इनपुट। क्यों करेंगे ये? बिकॉज हमारा दो पर्सपेक्टिव है, या तो मार्केट साइडवेज पूरा दिन रह सकता है या तो मार्केट पूरी तरह ऊपर जा सकता है। तो हमने इसमें इसको जितने भी अमाउंट पे सेल किया, लेट्स से इसका प्राइस चल रहा है 100 यूएसडीटी और हमने इसका लेट्स से एक बीटीसी वर्थ का कॉन्ट्रैक्ट सेल कर दिया, तब हमें अगर ये एंड हो गया, ठीक है, मतलब ये ऊपर ही क्लोज हो गया, या फिर 26,900 के 26,901 पे भी अगर बीटीसी ने क्लोज किया तो आपको ये पूरा का पूरा 100 यूएसडीटी मिल जाएगा।
ठीक है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो सकता है, चलो थोड़ा सा चलिए अपने एक्सचेंज पे चलते हैं और जानते हैं कि ये क्या होता है। सबसे पहले हमें ये समझना है कि what is an exchange. Exchange ये होता है कि देखिए कॉन्ट्रैक्ट्स जो होते हैं an exchange creates and you trade in them. जैसे बाइनेंस एक एक्सचेंज है, बाईबिट एक एक्सचेंज है, डेल्टा इज एन एक्सचेंज, नाम में ही एक्सचेंज है। Now we'll go with Delta with the for the simple benefit. I tell you the simple benefit, ठीक है। चलो डेल्टा के एक बार स्क्रीन पे चलते हैं हम लोग। अगर हम यहाँ पे ऑप्शंस देखेंगे, चेक दिस आउट, यहाँ पे ऑप्शंस देखिए आप, बिटकॉइन के ऑप्शंस 26,900 का जो है, 26, 27,000 का है, 26,800 का है, 26,700 का है, दूसरा 27,200 का है। एथीरियम में अगर आप देखोगे 1810, 1820, 1830, 1840, ठीक है। सो आपको गैप्स छोटे-छोटे मिल जा रहे हैं ऑप्शंस में। Now the benefit of this is that आपको हर जगह ज़्यादा लिक्विडिटी और ज़्यादा प्रिसिजन के साथ आप ट्रेड कर सकते हो, क्योंकि लेट्स से आपने चलो ऑप्शन सेल नहीं किया, ऑप्शन बाई कर लिया है, ठीक है। ऑप्शन बाई में जितना छोटा-छोटा आपके पास गैप बचा रहेगा ना, उतना आपकी प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। क्योंकि लेट्स से एथीरियम, अगर हम यहाँ पे एथीरियम देखेंगे, let's check out the Ethereum chart, ठीक है, अभी चल रहा है 1818 के आसपास, ठीक है। अब मुझे लग रहा है कि नहीं यार, ये 15 मिनट पे थोड़ा सा ऐसा अप ट्रेंड सा दिख रहा है मुझे, या ट्रेंड लाइन ब्रेक हो चुका है। सो व्हाट आई थिंक कि देखो यार, ये हो सकता है ना 1820 से एक मूव जल्दी यहाँ तक दे दे 14 पॉइंट का, फिर रिवर्स हो सकता है। So what I will do, I will sell 1820। अब यही चीज़ अगर आपको करना है लेट्स से बाइनेंस में या फिर किसी और ब्रोकर में, तो हो सकता है आपको 1820 ना मिले, आपको सीधा 1800 बाई करना पड़े, और इतने दूर का अगर प्रीमियम रहेगा तो मूवमेंट कम आती है, और जितना छोटा-छोटा रहेगा आपका उसमें लिक्विडिटी और ये सब में आपको बेनिफिट ज़्यादा मिल जाता है। सो डेल्टा एक्सचेंज जो है, it is the second highest traded in options volume, इसीलिए being an options trader will prefer Delta exchange. देखिए यहाँ पे सेम चीज़ें हैं, हम फ्यूचर्स भी अगर देख लेंगे, मैंने इसका थोड़ा सा आउट ये चेंज किया हुआ है और मेरा एक कभी ट्रेड चल रहा है, या अब टेकन अ स्मॉल ट्रेड, देखिए साइज इसका 0.1 BTC का है, ठीक है। सो लेवरेज मैंने इस पर आई थिंक इसका भी 100 लेवरेज ही लिया है। You can take any leverage, but आपको रिस्क मैनेजमेंट ध्यान में रखना पड़ेगा कि भाई मेरा इसमें गया तो कितना जा सकता है, राइट। तो जैसा अभी आप देख रहे हो यहाँ पे बीटीसी टेथर का चार्ट लगा हुआ है, तो इसको अगर हम डेली पे करेंगे तो आपको क्या लगता है कौन से लेवल्स है जो बीटीसी टेथर आज के डेट पे ब्रेक नहीं कर पाएगा? वो ऑलरेडी मार्क कर रखा है मैंने लेवल्स यहाँ पे 27,683 और 26,563, ये लेवल्स मुझे नहीं लगता कि आज के डेट पे बैन कर पाएगा ये। तो उसके लिए हमने क्या किया, will simply do one thing, यहाँ की हम कॉल सेल कर देंगे और यहाँ की पुट सेल कर देंगे। क्यों? बिकॉज इसके नीचे नहीं जा सकता और इसके ऊपर नहीं जा सकता, ये हमारी एनालिसिस है। अब यही चीज अगर आपको इंडियन मार्केट में करना है, फॉर एग्जांपल अगर हम देखें यहाँ पे बैंक निफ्टी या निफ्टी देख लेते हैं, चलो निफ्टी अगर हम देखेंगे सो, देखो अभी मार्केट कंटिन्यूसली नीचे नीचे गिर रहा है, मुझे नहीं लगता कि अब ये मार्केट 18275 के ऊपर जाएगा। So what will we do, we will sell 18300 की कॉल। लेकिन ये एक लॉट सेल करने के लिए आपको एक लाख रुपए के आसपास अमाउंट लग जाती है। सेम चीज अगर आपको बीटीसी में करना है, वही चीज अगर आपको बीटीसी में करना है, आपको amount with hundred x leverage लग जाएगा। इमेजिन करिए एक लाख के जगह आपको सिर्फ हजार रुपए या कुछ लग रहे हैं, कितना अच्छा रहता है उसमें ऑप्शन सेलिंग। तो वो चीज आपको क्रिप्टो ऑप्शंस में पॉसिबल है, निफ्टी ऑप्शंस में नहीं। बट हाँ, अलॉन्ग विद दैट दो चीजें, बट अलॉन्ग विद दैट दो चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। नंबर वन, आपका रिस्क मैनेजमेंट एकदम सही होना चाहिए, बिकॉज देखो जितना लेवरेज रहेगा उस लेवरेज के हिसाब से आपका प्रॉफिट तो होगा ही, लेकिन लॉस भी उसके हिसाब से हो सकता है। सो, अगर आपने सही से स्टॉप लॉस नहीं लगाया तो एक्सचेंज ऑटोमेटिकली आपकी पोजीशन को काट देगा। दूसरी चीज़, लेवरेज जब भी आप ले रहे हो always keep in mind the brokerage, ठीक है। सो, किसी भी क्रिप्टो ट्रेड के टाइम पे ब्रोकरेज जो लगता है 0.02% मेकर फी, 0.03% इस तरह से कुछ टेकर फी लग जाता है। जैसे अगर आप यहाँ Delta Exchange पे देखोगे तो look at the maker and taker fees. So अगर हम ऑप्शंस में कर रहे हैं तो 0.03% taker fees and 0.03% maker fees, settlement fees, सारा कुछ 0.03% है। ऑप्शंस में सारा कुछ सेम है, यानी कि हम मार्केट ऑर्डर भी डालेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो भी समझाऊंगा, डोंट वरी। अगर हम यूएसडीटी के बेस पे फ्यूचर कर रहे हैं तो टेकर का 0.05 और मेकर का 0.02। अब इसमें क्या अंतर है? सिंपल अगर आपको देखना है, अगर आप मार्केट ऑर्डर प्लेस कर रहे हो तो most likely you are a taker, यानी कि आप लिक्विडिटी से जो ऑर्डर्स पड़े हुए हैं उसमें से ले रहे हो। मेकर कब? जब आप एक जगह पे लिमिट ऑर्डर प्लेस कर देते हो, you become a market maker. So इस चीज़ का आपको फ्यूचर्स में बेनिफिट है, ऑप्शंस में तो ज़्यादा बेनिफिट है भी नहीं। बट अगेन ऑप्शंस कर रहे हो या फ्यूचर्स कर रहे हो, it is better to place limit orders. ये पता नहीं आपको कहीं और पता है कि नहीं, लिमिट ऑर्डर्स बेटर होते हैं, not just because of the fees but also because of the liquidity factor. क्योंकि अगर आप ऑप्शंस पे मार्केट ऑर्डर डाल दोगे ना तो हो सकता है आपने 41 की प्राइस देख के डाली है और मार्केट ऑर्डर लगा दिया तो हो सकता है आपको 32 पे आए वो। ऐसा क्यों? बिकॉज बिड आस्क करके एक चीज होती है, चलिए वो भी हम अभी देख लेते हैं और फिर हम इस ब्रोकरेज को और अच्छे से समझेंगे। और this is 0.05% of what? Of the entire price. यानी कि अगर आपने एक बिटकॉइन लिया है, how much is one bitcoin? It is रफली अराउंड 27,000, करेक्ट, इनटू 0.05% ये आपका ब्रोकरेज लगेगा। वो कितना बन के आता है? लगभग लगभग चार डॉलर ये हो जाएगा अगर आपने टेकर फीस लगी आपको, ठीक है। और 0.303% उसी हिसाब से आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा।
एक बिटकॉइन, ठीक है, इसमें कॉन्ट्रैक्ट साइज आपको इस तरह कुछ देखना होता है, वो भी हम कैलकुलेट करवा के दिखा देंगे। कुछ चीज़ें हैं जिसका हमें बस ध्यान देना है, लास्ट में आपको इसकी पूरी समरी में दे दूंगा। अभी के लिए आप कुछ थोड़ा सा फोकस करके समझ लीजिए कि कैसे इसमें पेमेंट होता है। जैसे अपना इंडेक्स, अ, इंडिया में अगर आप ट्रेड करोगे तो आपको एक लॉट रहता है, दो लॉट रहता है, क्वांटिटी फिक्स रहती है। इसमें आप 0.01 भी कर सकते हो, 0.21 भी कर सकते हो आपके हिसाब से। तो क्वांटिटी आपको डिसाइड करनी है कितना करना, वो डेसिमल में डिसाइड होता है इफ यू डूइंग बिटकॉइंस, या तो फिर आप कॉन्ट्रैक्ट्स कर सकते हो, एक कॉन्ट्रैक्ट, दो कॉन्ट्रैक्ट, तीन कॉन्ट्रैक्ट, हज़ार कॉन्ट्रैक्ट का एक बिटकॉइन बनता है। चलिए वो भी हम समझते हैं। Now if you look at options, ठीक है, सो हमने पहले क्या देखा था चार्ट पे, ये देख लेते हैं। सो कहाँ नहीं जाने वाला है, it won't go above this and below this, तो मैंने ऑलरेडी ऑर्डर यहाँ प्लेस कर रखा है। I will show you that order as well. एक सिंपल ऑप्शन ट्रेड मेरा चालू है, वो है 28,400 का मैंने कॉल सेल कर रखा है, 41 की एंट्री प्राइस है, 0.1 लिया है, तो उसके हिसाब से मुझे अपना यूपीएनएल मतलब मेरा पीएनएल दिख रहा है कि देखो यार उसके हिसाब से मेरा कितना इसमें चल रहा है। सो बेस्ड ऑन 0.1 बीटीसी ये होंगे 100 कॉन्ट्रैक्ट्स। चलिए अभी आपको समझाता हूँ कि कॉन्ट्रैक्ट नंबर कैसे होता है। Let's see, uh, let's say I am buying यहाँ पे, ठीक है, अगर मैं ये बाई कर रहा हूँ कॉन्ट्रैक्ट्स कि क्या है, ये 26,900 की कॉल बाई कर रहा हूँ। इसमें अगर आप यहाँ देखोगे तो ये देखिए यहाँ पे आपको एक चीज़ दिखती है, there is a bid price and there is an ask price. एक और चीज़ यहाँ पे दिखेगी आपको, मार्क प्राइस। मार्क प्राइस खाली सेटलमेंट पे काम आती है, उस पर आप अभी ध्यान मत दो, बिड और आस्क पे ध्यान दो। बिड क्या होता है कि बायर्स कितना देने के लिए रेडी हैं और आस्क वो होता है कि सेलर्स कितने में बेचने के लिए रेडी हैं। तो यहाँ पे देखिए अपने आप में 10 यूएसडीटी का डिफरेंस आ रहा है, इसीलिए it is better to place a limit order. ना आप देखोगे यार 10 यूएसडीटी तो बहुत ज़्यादा होता है, ट्रू, लेकिन अगर आपको ऑप्शंस ट्रेडिंग करना है तो इससे अच्छा स्प्रेड आज के डेट पे नहीं मिलेगा। ये अपने में एक प्रॉब्लम ज़रूर है, लेकिन इसका बेनिफिट ये है कि आज से लेट्स से 4 से 5 साल पहले अगर आप इंडियन मार्केट में ऑप्शंस कर रहे थे तो यू हैड एन एज, आपको पता था कैसे और क्या करना है, वो यहाँ पे आपकी एज है। कहाँ से मोमेंटम आ सकता है वहाँ पे हमें ऑप्शन बाई कर लेना है, और कहाँ पे रेंज बाउंड है। अगर आप बिटकॉइन को ट्रैक कर रहे हो तो आपको पता है कि most of the time bitcoin range bound रहता है। अब बस सेल करते जाओ, हंड्रेड एक्स लेवरेज लो, एक दो दिन के पहले सेल करते जाओ। देखो अभी मुझे नहीं लगता कि लेट्स से अगर वीकली भी मैं देखूं, सो मुझे नहीं लगता कि एक इस पूरे हफ्ते में 25,800 भी ब्रेक होगा। So what I can do, I can come here and अगर मैं देखूं नाइनटीन्थ मई का 25,800 के आसपास, 25,500 इसकी पुट सेल कर दूंगा, 32 मिल जाएंगे मुझे, ठीक है। ट्वेंटी सिक्स्थ मई का देखते हैं, चलिए 25,800 या 25,500, देखो टू थर्टी डॉलर्स मुझे खाने के मिल जा रहे हैं एज अ सेलर। वो डिपेंड करता है कि आप में कितना कॉन्फिडेंस है और आप कितना रिस्क लेने के लिए रेडी हैं। तो अगर मुझे नॉर्मली ये बाई सेल करना है एक बिटकॉइन नॉर्मली, ठीक है, आप बिट साइज देख सकते हो, बिटकॉइन में, यूएसडीटी में, कॉन्ट्रैक्ट्स में है। तो इसका सिंपल राज ये है कि 146 अगर हमने यहाँ पे लगाया, if you are doing 1000 contracts that is equivalent to 1 BTC, if you are doing 100 contracts that is equivalent to 0.1 BTC। अगर हम 10 कर रहे हैं 0.01, अगर एक कर रहे हैं 0.001। यूएसडीटी में करने से एक बेनिफिट ये होगा कि आपको पता लगेगा कि ब्रोकरेज कितना कट रहा है, बट उतना कोई बड़ी बात है नहीं, so you can just, uh, move it to contracts ताकि आपका कैलकुलेशन ईजी हो जाए। मुझे 10 लेना है, 100 लेना है या 1000 लेना है। 1000 इज इक्विवेलेंट टू 1 बिटकॉइन और 1 बिटकॉइन का प्राइस है 27,000। ठीक है, नाउ थोड़ा अगर मैथमेटिक आपका हिला डुला है तो बेटर ये रहेगा कि आप जाके थोड़ा पहले ही ब्रोकरेज Calculator लगा दें, वहाँ से आप कैलकुलेट करके देख सकते हो। ठीक है, ये तो हमने समझ लिया कि बिड आस्क क्या होता है। अब चलो फ्यूचर्स में देख लेते हैं। ऑलराइट, सो लेट्स से अभी तो खैर मेरी पोजीशन यहाँ पे बनी हुई है एंड, uh, फ्यूचर्स में अभी एक और पोजीशन लेना I don't think would be possible. चलो अभी यहाँ पे कितना चल रहा है, 26,994। मुझे लग रहा है मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा। So what did I tell you, 0.05 लगता है अगर मैं टेकर हूँ, अगर मैं मेकर हूँ, यानी कि अगर मैंने लिमिट ऑर्डर डाल रखा है थोड़ा ऊपर का, तब मुझे थोड़ा कम प्राइस लगेगा। सो चलिए एक ट्राई करते हैं। मुझे अगर सिर्फ एक कॉन्ट्रैक्ट लेना है, देखो इसका वैल्यू कितना है, एक कॉन्ट्रैक्ट लेना है, लिमिट ऑर्डर लगा देते हैं हम, कितने का लगा देंगे, 27,000। चलो 27,000 का हम लगा देते हैं। ठीक है, एक कॉन्ट्रैक्ट लेना है, ये ऑर्डर एक ले लेते हैं सिर्फ दिखाने के लिए, एक, एक ले लिया मैं और ये बाई कर दिया। देखो यहाँ पे दिखा रहा है मार्जिन कितना लगेगा। अगर ये 10 कॉन्ट्रैक्ट लगाया 2.7, दैट्स इट। अगर मैंने 100 लगाया सो 27, ठीक है, 100 यानी कि 0.1 बीटीसी, 0.1 मतलब कितना, 2699, इसको डिवाइड करो, 2699 डॉलर्स का ऑर्डर के लिए मुझे सिर्फ 27 डॉलर्स देना पड़ रहा है। 269 यानी कि 2700 का डॉलर ऑर्डर है वो। कैसे? बिकॉज मैं 100 कॉन्ट्रैक्ट्स यानी 0.1 बीटीसी ले रहा हूं, 0.1 बीटीसी वो कितना चल रहा है, 27,000 का चल रहा है, उसमें से मैं सिर्फ उसका एक छोटा सा 10% हिस्सा ले रहा हूं जिसका वैल्यू आता है 2700, उसके लिए 100x लेवरेज के साथ मुझे सिर्फ 27 यूएसडीटी भरना पड़ रहा है। तो चलिए हम यहाँ पे लेट्स से इसको 10 क्वांटिटी कर देते हैं, एक ऑर्डर प्लेस कर देते हैं। यहाँ पे अगर हमने प्लेस कर दिया, लिमिट ऑर्डर मेरा यहाँ पे प्लेस दिख जाएगा, ठीक है, और वो एग्जीक्यूट भी हो चुका है already. So now I think इतना जल्दी हुआ है कि this could have been executed as a taker order, वो हमें यहाँ पता चल जाएगा ऑर्डर हिस्ट्री में। ट्रेडिंग फीस 0.12, यस, ये एक टेकर ऑर्डर बन गया है। टेकर ऑर्डर कब नहीं बनता है? अगर थोड़ी देर, लेट्स से 2-4 सेकंड अगर आपका मार्केट में ऑर्डर प्लेस्ड है और किसी को वहां से लिक्विडिटी मिली है, अगर आपने जस्ट एग्जैक्ट सेम डाल दिया तो वहां पे आपको टेकर फीस लग जाएगा। अगर थोड़े दो, दो तीन मिनट ऑर्डर पड़ा हुआ है तो आपको मेकर फीस मिल जाता है। अगर हम चलो यहाँ पे एक एसएल डाल देते हैं, सिंपल, कितना एसएल रहेगा, twenty, twenty six, nine seventy five, simple. बस आपको दिखाने के लिए कर रहा हूँ, this is not the trade I would take. And, uh, आगे जाके आगे आने वाले वीडियोस में will put in more money, will start trading with this as well. अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही है, will also come and do some live session with this bitcoin as well. चलो ठीक है, हम इसमें एक डाल देंगे एस एल, ठीक है। सो यहाँ से एस एल डाल देते हैं, instead of putting it on the chart हम यहाँ से सिंपल ऐड कर देंगे टीपी और एस एल। ये एक और बेनिफिशियल चीज़ है कि लेट्स से मुझे इसमें देखो प्रॉफिट लग रहा है यहाँ तक 27025 और एस एल है 26975। सिंपल दोनों 25-25 डॉलर का है। 27025 इज माई ट्रिगर, ये टारगेट के लिए है, और एस एल है और 26,975, ठीक है। सो अगर प्रॉफिट हुआ तो 0.27, एसएल हुआ तो 0.22, खत्म। ये सेट ब्रैकेट कर दिया हमने। अब जिधर भी जाएगा दोनों ऑर्डर प्लेस हो चुके हैं, ऊपर गया तो हमारा प्रॉफिट हो जाएगा उसके हिसाब से, लॉस हुआ तो उसके हिसाब से लॉस हो जाएगा। अगर हमने यहाँ पे सिर्फ 0.01 लिया है, 0.1 लिया होता तो उस हिसाब से प्रॉफिट हो रहा था, 1 लिया होता तो उस हिसाब से प्रॉफिट लिया लिया होता। देखिए ये सब कॉन्सेप्ट आप समझ लो, बिकॉज है ये थोड़ा सा एडवांस, बिकॉज मैथमेटिक लगाना है, ये क्या एडिशन ये क्या सब्ट्रैक्शन, बट एक बार आपने ये समझ लिया तो आपका रिस्क मैनेजमेंट सही हो जाएगा। तो तब अगर आप 100 दोगे तो 10,000 का आप वैल्यू निकाल पाओगे, नहीं तो अगर आपने ओवर लेवरेज कर दिया तो आप मेरी जैसी गलतियां कर दोगे। Let me show you something, risk management की चलिए बात कर लेते हैं। आई शो यू समथिंग, मेरी ऑर्डर हिस्ट्री देखते हैं। सो, एक बार शुरू से शुरुआत करते हैं। I have placed 126 orders already, ठीक है। Let me show you all those orders. तो शुरू में I started out with I think 500 USDT। तो मैं टेस्ट करा था कि 100 से कैसा होता है रिस्क मैनेजमेंट टेस्ट करने के लिए। आई जस्ट टुक 100 क्वांटिटी, इसमें मुझे 5 का प्रॉफिट हो गया। उसके बाद मैं धीरे धीरे छोटा छोटा करने लगा, बिकॉज ऑप्शंस में अगर आप 100 क्वांटिटी से करोगे ना थोड़ा सा आपको कम वैल्यू मिल सकता है, बिकॉज यहाँ पे मुझे प्राइस मिला है 35 का, तो सिर्फ मैक्स टू मैक्स मुझे 3.5 डॉलर का प्रॉफिट या लॉस प्रॉफिट हो सकता है। लॉस तो खैर अगर मैं ऑप्शन सेलिंग कर रहा हूँ तो अनलिमिटेड है, बाइंग कर रहा हूँ तो प्रॉफिट अनलिमिटेड है, सेलिंग कर रहा हूँ लॉस अनलिमिटेड है। ये तो simple options buying, option selling and buying हो जाता है, ठीक है। उसको मैंने 10-10 ट्राई किया, अलग अलग क्वांटिटीज में ट्राई कर रहा हूँ टू गेट अ फील कि कैसा प्रॉफिट कैसा लॉस होता है, कि this one is profit, this one is my brokerage. अब देखो मैंने आगे जाके और बड़े क्वांटिटीज भी उठाए। देखो जो लॉस जो हो रहे हैं छोटे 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 हो रहे हैं, क्योंकि मैंने पोजीशन साइज सही रखी थी, साइकोलॉजी में इशू नहीं आ रहा था। So again I made a good profit. 100 का मैंने कॉल बाई किया था अराउंड 100, और इसको कहाँ पे बेचा है, मुझे 7.85 का प्रॉफिट हुआ इसमें। दिस इज फिफ्थ में, बहुत पहले से। अगर देखो मैं आगे देखा तो आपको जब मैं वन वन क्वांटिटी लेना चालू कर दिया, वन बी टी सी का क्वांटिटी लेना चालू किया, तब क्या हुआ देखो छोटे छोटे प्रॉफिट, छोटे छोटे लॉस। I was trying to get a hang of the game की कैसा होता है देखो। And here I got a twelve dollar profit, twenty four dollar loss, क्योंकि देखो ऑप्शन सेलिंग तो हमने कर दिया उस टाइम पे जो बी टी सी था अराउंड सेवेंथ में बहुत ज़्यादा मूव कर गया था और उसके वजह से ज़्यादा लॉस हो गया। अब ये सेलिंग अगर, अगर आप करते हो तो लॉस ज़्यादा बड़े हो सकते हैं। सिमिलरली एथीरियम हमने लिया, सेम ये सारे कॉन्ट्रैक्ट साइजेस दिख रहे हैं। This is not the amount of Ethereum we are buying. ये हंड्रेड जो आप देख रहे हो, this just means it is zero point one. Ease of calculation के लिए मैंने इसका कॉन्ट्रैक्ट में रखा है। चलिए और ऊपर चलते हैं। टेन डॉलर्स एथीरियम लॉस, आने दो आने दो, धीरे धीरे आएगा। देखो मैं यहाँ से क्वांटिटी थोड़ी बढ़ानी चालू की, okay I am getting a hang of this, it's not that bad. Bitcoin एक सौ छह का मैंने बाई किया, डायरेक्ट फ्यूचर्स अब मैंने ट्राई किया कि देखो कैसा रहता है। उसके बाद एक एसएल था, एसएल कट गया। सेम देखो मेरा एसएल पॉइंट सेम है, पच्चीस पच्चीस डॉलर का एसएल लेके आराम से मैं चल रहा हूँ, जैसे अभी हमने जो एसएल लगाया। बट जितना पोजिशन साइज बढ़ाते जाओगे, ये देखो मेकर फी लगा है मुझे वन डॉलर का, ठीक है। So you need to remember, जब भी आप ट्रेड लेते हो आपका मेकर टेकर फी कितना रहता है वो भी हम ऊपर देख लेंगे। पहले ही आपको ऑफसेट करके रखना है। लेट्स से अगर आपने एक बीटीसी में ट्रेड किया तो टोटल आठ डॉलर तो आपका वहीं पे खत्म। एट यूएसडीटी का आपको पहले से ही एक मार्जिन लेके चलना पड़ता है, एट यूएसडीटी का, ठीक है। मतलब प्रॉफिट लॉस सब कुछ मिला के एट यूएसडीटी का आपके पास मार्जिन होना चाहिए, नहीं तो आप चाहे प्रॉफिट में खत्म करो आपको लॉस ही दिखेगा। चलिए और देखते हैं हम लोग, सब जीरो जीरो यहाँ धीरे धीरे, okay okay I am getting a hang of this. ये देखो वन बीटीसी, ओके ये कुछ गड़बड़ हो गया। यहाँ मुझे थोड़ा सा वियर्ड लगने लगा बिकॉज यहाँ तक मैंने अभी, अ, मुझे इंडियन मार्केट की ज़्यादा आदत थी, तो मुझे ये नहीं पता था कि भाई फालतू में मेरा ज़्यादा ब्रोकरेज लगने लग जाएगा। अब देखो मेरे को सिर्फ ऑर्डर प्लेस करने का चार यूएसडीटी, ये अभी चल रहा है एटी सेवन नाइन्टी का, नाइन पे अगर हम इसको कैलकुलेट करेंगे नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, तीन सौ साठ रुपये सिर्फ ऑर्डर प्लेस करने का लगा है, और ऑर्डर क्लोज करने का और तीन सौ साठ रुपये। मतलब अगर आपने एक बीटीसी में ट्रेड कर लिया, इंस्टेंट आपको सात सौ आठ सौ का इंस्टेंट लॉस है सिर्फ एक बीटीसी में ट्रेड करने के लिए। तो ये चीज़ का हमेशा ध्यान दीजिए, क्योंकि प्रॉफिट बड़े हो सकते हैं बट ब्रोकरेज आपको ध्यान देना पड़ेगा। और ये सिर्फ Delta Exchange की बात नहीं है, किसी भी Crypto Exchange की बात है जिस पे हमें ध्यान देना पड़ेगा। देखो फिर प्रॉफिट हो रहे हैं, oh wow, not bad not bad not bad. अब इसके बाद क्या हुआ, ये ब्रोकरेजेस के बाद यार मैं तो कॉस्ट पे निकल जा रहा हूँ, फिर भी मेरा अकाउंट खाली क्यों दिखते जा रहा है मुझे। और यहाँ पे मुझे रियलाइज हुआ कि हाँ यार ये ब्रोकरेज जो है भारी है साइकोलॉजी के लिए। उसके बाद मैंने सोचा चलो थोड़ा सा रिकवर करते हैं, प्रॉफिट्स पैसे वैसे बनने लग गए, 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 जल्दी जल्दी अब देखो अब आने वाला है। देखो फिर मैंने क्या किया, कॉल ऑप्शंस वगैरह सब मैं ट्राई करता अलग अलग क्वांटिटी से, how does it feel, how does it work, ठीक है। ये कुछ कुछ कॉल्स मेरा ऑटोमेटिक एक्सपायर होने को दे दिया। अब देखो यहाँ पर मैंने बड़े ट्रेड लेना चालू किया है, हज़ार U S D T, fourteen U S D T का लॉस, हज़ार बिटकॉइन यानी कि एक बिटकॉइन ट्रेड किया है, देखो फोर्टीन यूएसडीटी लॉस, और मेरा ब्रोकरेज देखो, ब्रोकरेज धीरे धीरे बढ़ रहा है। ऐसा क्यों है ना, because it's a market order, ठीक है। मार्केट ऑर्डर में और ज़्यादा ब्रोकरेज लग गया एक यूएसडीटी पे। और देखो check this out, 54 USDT loss, even though मेरा बाई सेल ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा है बहुत कम है, 394 एंड, uh, 334, दैट्स इट। और देखो चेक दिस आउट 160, एंड ऐसा नहीं कि ये कुछ बहुत गड़बड़ प्राइस है, दिस जस्ट मैंने 300 पे लिया है, इनमें से एक ऑर्डर मेरा बाई प्राइस होगा और उसमें से एक मेरा सेल प्राइस होगा। Now this is not extreme, सौ डेढ़ सौ पॉइंट का S L target is fine, that's not an issue. अब सेम चीज़ का मुझे रिटर्न कैसे मिला आपको दिखाता हूँ। ये मैंने क्या किया कि भाई अब ये क्वांटिटी मेरे लिए ज़्यादा हो रही है, for this account size I can't trade with thousand U S D T, that's a huge amount for me. चलिए और दिखाता हूँ। तो when I realise that immediately मैंने थोड़ा सा अमाउंट कम करना चालू किया। चलो let's see, let's see, let's see. जैसे ही, जैसे ही मुझे अपना प्रॉपर अमाउंट साइज पता चला, लुक एट दिस इंस्टेंट, और ये मुझे पुट में प्रॉफिट हुआ है, पुट के सिर्फ 200 क्वांटिटी में। देख रहे हो मैंने पुट कितने बाय किया था, I show you. That's the 27500 put, 27500 put at, uh, 156, I think ये वाली है ना, यस 156 की बाइंग है, 517 में सेल किया है, ठीक है। Imagine if this was not 200, this was one quantity, instant मेरा पूरा रिकवर हो जाता। ये सोचने की बात है, बोलने की बात। और ये पुट में हुआ है, मतलब सोचो बिटकॉइन कितना तेजी से गिरा होगा, 517, चेक दिस आउट, धीरे धीरे प्रॉफिट लॉस प्रॉफिट लॉस, अब उसका छोटा छोटा प्रॉफिट छोटा छोटा लॉस, हमने 100 क्वांटिटी 200 क्वांटिटी उस तरह से ट्रेड किया। अब एक और दिक्कत ये हो गया था यहाँ पे, ये वाला पार्ट आपको समझना बहुत जरूरी है। See I traded 450 quantity of Ethereum minus 44 USDT. I show you something, this is thirteenth May, ये है ऑटो फिल होने के वजह से ट्रेडिंग फीस, मतलब ये लिक्विडेशन में गया है। लिक्विडेशन क्या होता है, अगर आपने लेवरेज ज़्यादा ले लिया है और अमाउंट ज़्यादा हो गया, 0.7 0.8 इस तरह का रहता है, ये देखो लिक्विडेशन दिखा रहा है, अगर ये हो गया तो वो ऑटोमेटिक कट जाता है। बट ये मेरा 1800 का कॉल था 13 मई को 240 को, ऐसा क्या हुआ एथीरियम में, लेट्स चेक इट आउट. चलो चार्ट पे चल के देखते हैं कि एथीरियम में ऐसा क्या हुआ, ठीक है। दिस इज अराउंड, वापस एक बार देखते हैं हम लोग, दिस इज थर्टींथ मई 241। चलो इस ट्रेड में ही आपको एक काफी इंपॉर्टेंट चीज पता चलेगी। Look at this, I think thirteenth May का अगर हम देखेंगे एक स्पाइक आया था, दिस इज थर्टींथ में, I think yes this is the spike, इस स्पाइक में गया ये, दैट्स इट। और इसी के साथ साथ मेरी एक और हेज पोजीशन भी बनी हुई थी। Look at the hedge position, my hedge was 1820 call, ठीक है, ये मैंने 4 पे लिया था और ये 1800 का मैंने 7.5 पे सेल किया था। तो अगर मुझे प्रॉफिट होता तो मैं तीन डॉलर, साढ़े तीन डॉलर का आर्बिट्राज कर रहा था, बिकॉज मुझे पता था कि एक्सपायर हुआ अगर तो मुझे ये तो मिल ही जाएगा, तीन डॉलर दो डॉलर तो मिल ही जाएगा। मैक्स टू मैक्स जो लॉस होगा अपॉन एक्सपायरी, वो एक्सपायरी पे कहाँ क्लोज हुआ है, लेट्स सी थर्टींथ का, दिस वन, थर्टींथ का जो क्लोज हुआ है, क्लोजिंग हुई है, इट इज अराउंड 1807, ठीक है, यानी कि मुझे टोटल चार डॉलर का लॉस होता और पॉइंट फाइव का गेन हो जाता, दैट्स इट। ये था मेरा मैक्सिमम लॉस, लेकिन उसके जगह मुझे हो गया है माइनस फोर्टी फोर। ऐसा क्यों? ये फीचर आ जाता है मार्जिन्स में, ठीक है। अभी तो खैर नॉर्मल ट्रेडिंग में कर रहा हूँ, इवेंचुअली मैं इसमें और डाल के करूंगा, बिकॉज इन सब ट्रेड्स की वजह से आई हैव अंडरस्टूड कि भाई प्लेटफॉर्म को बेस्ट यूज कैसे करना है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। देखो यार, जहां प्रॉफिट होता है वहां लॉस भी पॉसिबल है, और लॉसेज ही आपको काफ़ी चीज़ें सिखाती है। तो मेरा ये हिस्ट्री रहा है, जहां भी कोई मैं नई चीज़ करता हूँ पहले मैं फुल झोंक देता हूँ, फुल एक्सपेरिमेंट। अब यहाँ प्रॉफिट होता तो बहुत अच्छा प्रॉफिट हो जाता, लॉस होता चलो ठीक ही है। इमीडिएटली आई अंडरस्टूड कि इसमें क्या क्या मैं गलतियां कर रहा हूँ, but that's okay. Now check this out, यहाँ पे जो मेरा मार्जिन मोड है, It is cross margin mode. इसी के साथ साथ आपको आता है एक आइसोलेटेड मार्जिन मोड, जहाँ पे all instrument place flexible leverage, और पोर्टफोलियो मार्जिन मोड। पोर्टफोलियो में मिनिमम 500 की रिक्वायरमेंट है। तो पहले मैं इसमें ट्रेड कर रहा था, फिर बाद में मैं क्रॉस पे आया, मैंने स्पेशल, अ, उनसे ले लिया कि क्रॉस पे करना। अब ये सब मार्जिन क्या होते हैं बेसिक मैं आपको समझा दूं तो आइसोलेटेड जो होता है ना, एक ट्रेड का मार्जिन वो एक ट्रेड में ही रखेगा, जो मेरा यहां प्रॉब्लम हो गया, ठीक है, माइनस फोर्टी फोर यूएसडीटी का। मेरा ये जो मार्जिन था मेरे बाकी कैपिटल से ऑफसेट नहीं किया उसने, ये ऑटोमेटिक कटा है। मेरा हेज होने के बावजूद ये ऑटोमेटिक कटा है, बिकॉज एक स्विच होता है ऑटो टॉपअप का। अगर आप, अ, आइसोलेटेड मार्जिन में ट्रेड कर रहे हो तो एक ऑटो टॉपअप का फीचर होता है, यानी कि अगर जस्ट इन केस लिक्विडेशन से ज़्यादा हो गया तो आप मेरे बैलेंस से और पैसा ले लो ताकि ये ज़बरदस्ती लिक्विडेट ना हो जाए, ठीक है। वो मेरा ऑफ था बटन, और उस चक्कर में एक और फोर्टी फोर डॉलर का मुझे मजाक में लॉस हो गया। बट उस चीज़ से सिंपल सिंपल लर्निंग्स यही है कि कुछ भी अगर आप नया कर रहे हो, लेट्स से आप सिर्फ डेल्टा ही कर रहे हो, बिटकॉइन ऑप्शंस ही कर रहे हो, लेवरेज भैया कम यूज़ करो। अब मेरे लिए ये लॉस हो गया, ऐसा नहीं कि मेरा घर बंद हो जाएगा, बहुत टेंशन की बात है। The only reason I took bigger trades is because अगर गया तो गया, ये माइंडसेट से मैंने लिया था। और सेम चीज यहां पे भी वही माइंडसेट था कि लेट्स सी कि क्या होता है अगर मैं हज़ार से ट्रेड करता हूँ, बिकॉज यार मार्जिन तो मेरा, अ, मेरा ब्रोकरेज तो फालतू में कट रहा है, मैं कॉस्ट पे भी बंद कर रहा हूँ, मुझे बहुत बड़े बड़े लॉसेस दिख रहे हैं, इट डजेंट मेक सेंस। चलो देखते हैं, एक लंबा होल्ड करके देखते हैं, बिकॉज स्कैल्पिंग के लिए मार्केट ऑर्डर लगा के अगर आप प्लेस करोगे, this is not the place where you scalp orders, ठीक है। स्कैल्पिंग में अगर आपको इतना सारा ऑफसेट करना पड़ रहा है मार्जिन में ही because of your brokerage, it's not the ideal place to scalp. चलिए, तो उसके बाद मैं समझा कि चलो ठीक है, क्वांटिटी मुझे सही करनी पड़ेगी, क्वांटिटी सही किया, सेम चीज़ सेम मैं माइंडसेट से था, सही क्वांटिटी से मैं होल्ड कर पाया, that's it. I had two positions. या तो देखो उस टाइम पे कुछ तो न्यूज़ आने वाला था, मेरा सिंपल था, या तो ट्वेंटी सेवन फाइव हंड्रेड के ऊपर निकलेगा या ट्वेंटी एट फाइव के, और जहां भी निकला बड़ा मूव आएगा। ये वाला तो मैंने लॉस में क्लोज कर दिया, ये कितने में लिया था, नाइन्टी फाइव पे क्लोज हुआ ना, so I took this at two twenty, two twenty पे लिया, चलो नाइन्टी फाइव पे क्लोज हुआ होने दो, लेकिन दूसरा वाला फाइव सेवनटीन पे मुझे एग्जिट मिला। And that's the benefit of options trading कि अगर बिटकॉइन जो कि न्यूज़ पे बहुत ज़्यादा बड़े मूव्स देता, देख रहे हो एक दिन में bitcoin, I think this was the day, कितना बड़ा मूव दिया, this is nine seventy three dollars worth of a move. अपना इंडियन मार्केट जो है नाइन सेवेंटी थ्री रुपीज चलता है। बैंक निफ्टी अगर आप देखोगे this is nine seventy three dollars, nine seventy three dollars, इसको अगर हम सिर्फ सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो दिस इज 97,300। इतने रुपए का मूव, इतना भी नहीं तो कम से कम नब्बे हजार रुपए का इसने फॉल दे दिया एक दिन में। अपना इंडेक्स जो है सात सौ आठ सौ रुपए गिर गया तो बहुत बड़ी बात हो जाती है, इसने नब्बे हज़ार रुपए के आसपास का मूव दे दिया है और इसमें हमने डॉलर्स में कमाया। तो अपने डॉलर्स में भी कमा भी सकते हो, डॉलर्स में गवा भी सकते हो, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लेट मी नो. कुछ डाउट्स है let me know, because doubts तो होने ही है, बहुत चीज़ें हैं इसमें जो हमें समझनी है। तो एक बार हम रिकैप कर लेते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हमें इसमें इंपॉर्टेंट है जानना। पहले ये इंपॉर्टेंट है जानना कि आपको फ्यूचर ट्रेड करना है, ऑप्शन ट्रेड करना है। ये तब बेनिफिशियल है जब आपको अच्छा लेवरेज यूज़ करना है और आपको पता है कहाँ से एक डायरेक्शनल मूव आ सकता है। You do not do scalping, ठीक है, ये एक रूल है, डोंट डू स्कैल्पिंग। ऑप्शंस में selling is good on normal days, news के दिन पे buying is good on news, ठीक है। आप दोनों एज का रेंज के इस साइड का उस साइड का बाई कर लो, न्यूज़ के दिन आपको बाइंग बेनिफिट हो जाएगा। एक लेग को आपको क्लोज कर देना, दूसरा लेग चलने दो, उसमें प्रॉफिट हो जाएगा। ये तीन चीज़ें पता चल गई। चौथी चीज़ brokerage. Per trade you are automatically at least at five hundred rupees loss, ठीक है, डिपेंडिंग ऑन योर क्वांटिटी। आपका पाँच सौ रुपये, पचास साठ रुपये ऑलरेडी लॉसेज है, वो आपको zero point zero two percent, zero point zero three percent, zero point zero five percent के हिसाब से रहेगा। उस चीज़ के लिए आप सिंपली Delta Exchange की वेबसाइट पे आओ, यहाँ पे फीस क्या है Delta Exchange की फीस, अगर आप गूगल पे सर्च करोगे तो ये पेज मिल जाएगा आपको। यहाँ से आपको देखना है, अगर आप, अगर आप फ्यूचर्स ट्रेड कर रहे हो और मेकर हो यानी कि मार्केट ऑर्डर लगा रहे हो तो इतना लगेगा। ऑप्शंस का चाहे आप जैसा भी ट्रेड करो 0.3% लगेगा। लिक्विडेशन फैक्टर 0.5% यानी कि 0.5% भी अगर आपका वो ज़्यादा निकल गया, कि आप अकाउंट में जितना बैलेंस है उससे 0.5 ज़्यादा हो गया, वो आपका लिक्विडेट हो जाएगा। ये है यहाँ पे। और अगर आप, अ, यहाँ मेकर फीस हो 0.2 दे रहे हो, उस हिसाब से पहले से आपको अपना ब्रोकरेज कैलकुलेट करके रखना पड़ेगा। ये एक और फैक्टर है। Now next important factor is margin type. Margin type better ये रहेगा कि आप पोर्टफोलियो में करो। पोर्टफोलियो में मिनिमम आपको 500 यूएसडीटी रखना पड़ेगा, ठीक है। ये नहीं है तो आइसोलेटेड कर लो। आइसोलेटेड में आपको बस ये ध्यान रखना कि ऑटो टॉप अप ऑन रहे, ताकि आपका बैलेंस वो लेता रहे, 0.5 पे लिक्विडेट ना हो जाए, 0.2 पे फ्यूचर ना लिक्विडेट हो जाए ये। और वो नहीं तो क्रॉस का आप रिक्वेस्ट डाल सकते हो क्रॉस मार्जिन के लिए, ठीक है, ये रिक्वेस्ट आप डाल सकते हो। नाउ डेल्टा में खोलना है अकाउंट, नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से खोल सकते हो मेरे लिंक से। आगे जाके लिंक पे अगर आप मेरी लिंक पे खोल के ट्रेड्स लोगे तो आपको कुछ ना कुछ मैं बेनिफिट ज़रूर दूंगा, मे बी, uh, कुछ ग्रुप चार्ट स्टडी, कुछ ना कुछ मैं उस पर फिगर आउट कर रहा हूँ कि आपको क्या इसमें बेनिफिट्स दे सकते हैं। बट अगर उससे आप अभी खोलोगे, ट्रेड लेना चालू करोगे तो आगे ज़रूर आपको बेनिफिट मिल जाएगा। So go check it out, open the link. और मैंने इसको थोड़ा सा डिटेल्ड वीडियो रखने का ट्राई किया है ताकि सारे जो क्वेश्चंस हैं आपके इसमें आंसर हो जाएं। बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं अगर आप क्रिप्टो ऑप्शंस ट्रेड करते हो, क्रिप्टो में ट्रेड करते हो, जिसका आपको ध्यान देना है। यहाँ पे मैंने उसमें से बहुत मेजर फैक्टर्स को लेने का ट्राई किया है, ठीक है। जो भी आपके डाउट्स हैं नीचे मुझे बताइए और डिटेल वीडियो स्पेसिफिक टॉपिक्स पे मैं आगे लाता रहूँगा आपके लिए। लाइव ट्रेडिंग भी करनी है वो भी हम सोचेंगे, बट फॉर नाउ शुरुआत पहले एजुकेशन से करते हैं। पहले आप जान लीजिए क्या आप कर रहे हो, किस में आप कर रहे हो, बिकॉज विदाउट दैट बेनिफिट नहीं होने वाला है आपका। So thank you so much for watching guys, और याद रखिएगा लेवरेज बहुत अच्छी चीज़ है, only if you know how to manage risk. Thank you so much for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।